Hello friends, welcome to the channel. आज का टॉपिक है F R U. F R U मतलब first referral unit, और जो हेल्थ केयर सिस्टम और हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम ये जो यूनिट या टॉपिक चलता आ रहा है उसकी ये सेकंड लास्ट वीडियो है। ऑलमोस्ट हमने सारे टॉपिक इसमें कवर कर दिए हैं हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम से रिलेटेड, जैसे कि सी एस सी हुआ, पी एस सी हुआ, ठीक है, पब्लिक हेल्थ केयर हुआ, प्राइमरी हेल्थ केयर हुआ, सॉरी, ठीक है, और उसके एलिमेंट्स, प्रिंसिपल, आशा, आंगनवाड़ी, ट्रेन दाइज, इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हमने इसमें कवर कर दिए हैं। अब ये FRU है, इससे रिलेटेड भी एक शॉर्ट क्वेश्चन आता है जो कि आज हम इसको कवर कर देंगे, ठीक है। तो अब चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, और उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप हमें टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, इस पर कमेंट कर सकते हैं यूट्यूब पर, ठीक है। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो नोट्स चाहिए तो आप ले मेंबरशिप लेके आप हमें बता दीजिए, हम आपको नोट्स प्रोवाइड कर देंगे। चलिए शुरू करते हैं FRU। देखिए FRU क्या है? FRU district और सब सब डिविजनल हॉस्पिटल्स हैं जिसमें क्या होती है, फैसिलिटीज़ होती है obstetric surgeries, blood transfusion, anaesthesia, specialist paediatric care, operation theatre और इक्विपमेंट्स की। तो यहाँ पे FRUs में इन सब की फैसिलिटीज़ होती है। It is it has also facilities of M T P, vasectomy, tubectomy, paediatric care of early childhood और हाई रिस्क नियोनेट। तो यहाँ पे पीडियाट्रिक केयर भी की जाती है बच्चों की, और यहाँ पे जो सर्विसेज दी जाती हैं, कौन-कौन सी सर्विसेज दी जाती हैं उनको हम यहाँ पे डिटेल में पढ़ेंगे। सर्जिकल केसेस आर मैनेज, जो सर्जरी वाले केसेस हैं वो यहाँ पे मैनेज होते हैं। Obstetrical and gynaecological cases are deal here. तो कौन-कौन से केसेस ऑब्स गाइनी के डील किए जाते हैं? सी सेक्शन का हुआ, laparotomy, repair of rupture uterus, surgical treatment of severe sepsis, evacuation of incomplete abortion, mid trimester abortion, amniotomy with और without oxytocin, tubectomy, vasectomy, manual removal of placenta, forceps delivery और वैक्यूम एक्सट्रैक्शन। तो ऑब्स और गाइनी के यहाँ पे कौन-कौन से केसेस डील किए जाते हैं वो सारे हमने यहाँ दे रखे हैं। अब थर्ड है मेडिकल मैनेजमेंट। मेडिकल मैनेजमेंट में क्या है, सीवियर हाइपरटेंसिव डिसऑर्डर, तो एक्लेम्शिया के केसेस, हेमरेजिक के हेमरेजिक शॉक और severe anaemia, septicaemia, use of IV oxytocin during labour. तो यहाँ पे मेडिकल मैनेजमेंट ऐसे किया जाता है। एनेस्थीसिया, जनरल और स्पाइनल भी यहाँ दिए जाते हैं। ब्लड ट्रांसफ्यूज़न हर लेवल पर ये अवेलेबल है। न्यू न्यू बॉर्न और पीडियाट्रिक केयर भी यहाँ पे दी जाती है, जिसमें मैनेज किया जाता है सिक और low birth baby weight baby को, ठीक है, severe illness of young children.
अब क्या है, minimum, minimum services to be provided a full functional F R Use are. अब FRU पे ना मिनिमम सर्विसेज कौन-कौन सी होनी चाहिए, मतलब इतनी तो होनी ही चाहिए FRU पे। एक फंक्शनल जो FRU है, first referral unit है, तो वहाँ पे मिनिमम सर्विसेज के इतनी तो होनी ही चाहिए। तो कौन-कौन सी सर्विसेज हैं वो हम देखते हैं। 24 आवर डिलीवरी होनी चाहिए, इमरजेंसी ऑब्स केयर होनी चाहिए, न्यूबॉर्न केयर और emergency care of sick children, full range of family planning services, safe abortion services, treatment of RTI and STI, reproductive tract infection और सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन, ठीक है। तो और क्या है, ब्लड स्टोरेज फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, referral मतलब ट्रांसपोर्ट सर्विसेज होनी चाहिए। न्यू इनिशिएटिव क्या क्या हैं FRU के लिए, ठीक है। तो training of MBBS doctor in life saving anaesthetic skills for obs emergency obs care, तो ट्रेनिंग करा, ट्रेनिंग होती है MBBS डॉक्टर्स की, ठीक है। Setting up of blood storage centre at FRU, blood, blood storage centre यहाँ पे लगाए जाते हैं, ठीक है। FRU will reduce MMR। देखिए क्वेश्चन आता है कि how FRU will help to reduce MMR, ऐसे करके जो, तो न्यू इनिशिएटिव्स क्या हैं जो FRU में चलाए गए हैं first referral unit में, तो क्या है कि training of MBBS doctor in life saving anaesthetic skills for emergency obs care. तो इसमें क्या है कि ट्रेनिंग कराई जाती है MBBS डॉक्टर्स की और ब्लड स्टोरेज सेंटर भी यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं, यहाँ पे सेट किए गए हैं। FRU will reduce MMR। तो देखिए एक क्वेश्चन आता है कि how FRU will help to help in reducing MMR। तो uh, ये इतना तो लिखना ही लिखना है। फिर हमने जो पीछे फंक्शंस बताए हैं कि ये ये चीज़ें होती हैं, है ना, ऑब्स गाइनी के आपको सारे फंक्शन लिख देने हैं। तो FRU will reduce MMR how, mater maternal mortality is important burden in our country. Various type of medical causes of mater maternal mortality are haemorrhage, sepsis, hypertensive disorder of pregnancy, unsafe abortion, obstructive labour और अनीमिया इन प्रेगनेंसी। ऐसे कई सारे कॉजेज़ हैं जिसकी वजह से मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट जो है वो बढ़ता चला जा रहा है, जैसे कि हेमरेज, सेप्सिस, ये सब हुए। FRU in district और सब डिविजनल हॉस्पिटल्स और CSC which has facility of obs care, blood transfusion, anaesthesia, specialised paediatric care, operation theatre और रिक्वायर्ड इक्विपमेंट। तो जो पीछे दिया था वही है यहाँ पे, तो मतलब इसमें बताना है सारे ऑब्स केयर के फंक्शन लिख देने हैं और फैसिलिटीज़ लिख देनी है कि कैसे कैसे रिड्यूस करता है MMR को, ठीक है। Services available for reduction of MMR at FRU are surgical, medical management, manual anesthesia, blood transfusion. In such a way, use activity done in FRU, thus it can be reduced MMR. इनकी डिटेल आपको जो पीछे बताया था उसमें लिख, आ, मतलब उसमें से लिख देनी है, ठीक है। आ, कौन कौन से सर्जिकल केसेस होते हैं, मेडिकल मैनेजमेंट कौन कौन से होते हैं। तो इस तरीके से जो FRUs हैं वो MMR को रिड्यूस करने में, MMR मतलब मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट को रिड्यूस करने में हेल्प करते हैं।
तो ये रहा हमारा FRU पे टॉपिक, इसमें सारा ही कवर कर दिया है, ठीक है। तो इससे अलावा और कुछ नहीं है, आ, इतना ही शॉर्ट नोट में लिख देंगे, काफ़ी होगा। और इसके बाद हम एक लास्ट टॉपिक लेकर आएंगे जो कि हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम का लास्ट टॉपिक है, जिसमें जो कि या तो हमें सबसे पहले करा देना था, अब सबसे पहले नहीं हो पाया तो इसलिए सबसे लास्ट में इस टॉपिक को अपलोड कर रहे हैं, जो कि है लेवल ऑफ हेल्थ केयर, ठीक है। तो ये है लेवल लेवल या फिर कहें tier system of the health care. तो ये नेक्स्ट वीडियो में आएगा। इसके तीन टियर होते हैं, जैसे कि फर्स्ट टियर, सेकंड टियर और थर्ड टियर, तो इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो thank you so much for watching the video. अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप उसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और अगर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। और प्लीज़ हमारे ट्वेंटी थाउजेंड सब्सक्राइबर होने में जल्दी हेल्प कीजिए। Thank you so much.